RBI का order आया है कि PTM बंद हो रहा है अब ग्राहक confused हो गए है उनका जो PTM चल रहा है उसका क्या होगा तो सुनिए जो आपका PTM चल रहा है वो चलता रहेगा जैसे Google पे phone पे चल रहा है वैसे PTM भी चलता रहेगा PTM application बंद नहीं होगी लेकिन अगर आपने PTM payment bank में कोई खाता खोला है तो वो बंद हो जाएगा यानि कि PTM payment bank बंद हो रहा है PTM application बंद नहीं हो रही है इसका मतलब यह हुआ जैसे SBI bank होती है HDFC होती है ICICI PNB bank होती है वैसे PTM payment bank को कब बंद किया रहा है यानि कि आपके पास 29 फरवरी तक का time है PTM payment bank में जो पैसा पड़ा हुआ है वो निकाल लो otherwise आपको नुक्सान हो सकता है लेकिन जो PTM application आप यूज कर रहे हो वो चलती रहेगी क्योंकि वो application किसी और दूसरे bank के खाते से attach होती है लेकिन जो गारियों में फास्टेक PTM का लगा हुआ है वो फास् चेंज कर वाले यानि कि पेटीम application चलेगी पेटीम payment bank बंदो रहा है और पेटीम के फास्टेक बंदो रहे है